नमस्कार दोस्तों, मैं हृदयेश मिश्रा आप सभी का स्वागत करता हूं decodeexam के इस प्लेटफॉर्म पे। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे और अपनी पढ़ाई को बहुत ही बेहतर ढंग से कर रहे होंगे। देखिए, आज हम लोग बहुत ही इंटरेस्टिंग जो है वीडियो पर चर्चा करने आए हैं। आज हम लोग कोई पढ़ाई लिखाई की बात नहीं करेंगे, आपके मन की बात करेंगे और जो आपके मन में बड़ी जिज्ञासा अक्सर रहती है कई सारे UPPCS की पोस्टों को लेकर, और खासकर जो सबसे बड़ी पोस्ट जिसको हम कहते हैं वो SDM और डीवाईएसपी की होती है, यानी कि डिप्टी एसपी की होती है, जिसको हम लोग पुलिस उपाधीक्षक भी बोलते हैं, और SDM यानी कि जिसको हम लोग जो है उप जिला अधिकारी भी बोलते हैं। ये दोनों पोस्टें अपने आप में बहुत ही बड़ी पोस्टें मानी जाती हैं PCS की, और इसके अलावा अन्य और कई सारी पोस्टें होती हैं जो कि महत्वपूर्ण होती है हमारे लिए, हमारे सिलेक्शन के लिए। और क्या कुछ सैलरी उसकी होती है, क्या क्वालिफिकेशंस होती हैं। बहुत सारी पोस्ट ऐसी होती है जिसमें शारीरिक मापदंड मांगता है, यानी कि आपसे पूछता है कि भाई बताओ आप इस जो है हाइट के हैं या नहीं, आपकी ऊंचाई इतनी है नहीं है, है या नहीं है, सीने की माप कितनी है कितनी नहीं है। ये कुछ विशिष्ट अर्हता वाले पद जो है, कुछ स्पेसिफिक क्वालिफिकेशंस वाले जो पोस्टेज होती हैं वो आपके नोटिफिकेशन में सम्मिलित होती हैं, तो उन्हीं पर हम लोग चर्चा करेंगे। और सबसे बड़ी जो चर्चा हम लोग करेंगे आज, थोड़ा सा SDM पर चर्चा करेंगे, ताकि आपके मन में थोड़ा सा क्या हो, थोड़ा सा जिज्ञासा उत्पन्न हो और आप लोग PCS पर क्या करें, आगे बढ़ें। जो अभ्यर्थी अभी आरओ एआरओ अर्थात समीक्षा अधिकारी सहायक समीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, ध्यान रखिएगा, उन अभ्यर्थियों से मेरी छोटी सी अपील है, छोटा सा रिक्वेस्ट है कि जहां एक और आप इतना सारा कंटेंट पढ़ रहे होंगे, सिंपल सी बात है कि आप घटना चक्र पढ़ रहे होंगे, आप करंट अफेयर्स भी रेडी कर रहे होंगे, बहुत सारे अभ्यर्थियों ने रेफरेंस बुक भी मंगा ली होगी, चाहे स्पेक्ट्रम हो, चाहे लक्ष्मीकांत हो, चाहे महेश बड़वाल हो, चाहे परीक्षावाणी हो, अच्छी अच्छी रेफरेंस बुक भी वो लोग पढ़ रहे होंगे। तो यदि वो इतना मेहनत कर रहे हैं तो क्यों ना हम अपने एक स्टेप को और आगे बढ़ाएं, और आगे बढ़ाते हुए हम लोग जो बहुप्रतिष्ठित जो परीक्षा आपकी PCS की होती है, क्यों ना उसमें हम लोग एक बार हाथ आजमाएं और वहां पर सिलेक्शन लेकर के अपने को जो है थोड़ा सा बढ़िया तरीके से सक्सेसफुल करें। तो ये काम भी आप लोग कर सकते हैं। क्या कुछ पोस्टें होती हैं, क्या कुछ उसमें सुविधाएं मिलती हैं, इन पर हम लोग चर्चा करेंगे। तो आइए हम लोग आगे बढ़ते हैं और वीडियो बहुत अच्छा और बड़ा इंटरेस्टिंग होने वाला है। आप लोग प्लीज वीडियो पर बने रहिएगा और अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो उसको शेयर जरूर कर दीजिएगा, लाइक भी जरूर कर दीजिएगा। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले हम लोग क्वालिफिकेशन की बात करते हैं। बेसिकली कि जो क्वालिफिकेशन होती है हमारी क्या होती है। एक बात मैं यहां पर मेंशन कर दे रहा हूं कि स्टार्टिंग जो हम लोग कुछ पोस्टों पर चर्चा करेंगे, बेसिकली हम लोग 2024 का जो नोटिफिकेशन PCS का आया हुआ था उसके आधार पर हम लोग चर्चा करेंगे, और उसके बाद जो 2018 में कुछ पोस्टें आई थी, बढ़िया बढ़िया पोस्टें आई थी, उसके आधार पर हम लोग देखेंगे कि PCS में कौन कौन सी अच्छी अच्छी पोस्टें आपकी होती हैं, उनकी सैलरी क्या होती है, उनका ग्रेड पे क्या होता है, सैलरी क्या मिलती है, क्या कुछ चीजें उनको बढ़िया से मिलती हैं, तो इस पर हम लोग आज चर्चा करेंगे। लेकिन उसके पहले जो सबसे महत्वपूर्ण चीज है कि भाई PCS का अगर आप फॉर्म फिल करते हैं तो योग्यता उसकी बेसिकली क्या होनी चाहिए। तो योग्यता की अगर हम बात करते हैं तो सबसे पहले आपका जो स्नातक है वो क्या होना चाहिए, पूरा होना चाहिए। यानी कि स्नातक की डिग्री आपकी क्या होनी चाहिए, पूर्ण रूपेण होनी चाहिए। स्नातक आप जो है ग्रेजुएशन जो है क्या करें, पूरा कर लें। ध्यान रखिएगा, एक बात ध्यान रखिएगा, कई अभ्यर्थियों का यह सवाल होता है कि सर क्या अपेयरिंग वाले जो अभ्यर्थी हैं क्या वो फॉर्म फिल कर सकते हैं? बिल्कुल नहीं कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा, जब तक कि आपकी डिग्री नहीं आ जाती है, यानी कि जब तक आप स्नातक नहीं क्लियर कर लेते हैं, ग्रेजुएशन नहीं पास आउट हो जाते हैं, तब तक जो है आप इसके लिए एलिजिबल नहीं रहेंगे। यानी कि अगर आप थर्ड ईयर में हैं, अगर आप बीएससी के, बीए के या बीटेक के, तो आप ये फॉर्म नहीं फिल कर पाएंगे। ध्यान रखिएगा, फॉर्म तभी फिल कर पाएंगे जब आपने स्नातक की डिग्री की हो। तो न्यूनतम अर्हता बेसिकली क्या इतनी है, स्नातक की है। अगर हम न्यूनतम एज लिमिट की बात करते हैं तो उसकी जो न्यूनतम एज लिमिट है हमारी वो कितनी है, 21 साल। 21 साल पूरे हो जाने चाहिए। यह भी बात आपको क्या करनी है, ध्यान देनी है, ठीक है। जब भी नोटिफिकेशन आता है तो नोटिफिकेशन में एज लिमिट वाला जो क्राइटेरिया होता है वो लिखा रहता है कि इस तारीख को इस सन में आपकी न्यूनतम इतनी और अधिकतम इतनी उम्र आपकी होनी चाहिए। यह बात नोटिफिकेशन में ही मेंशन रहती है, ठीक है ना। तो यहां पर लिखा हुआ है कि आवेदन पत्र स्वीकार किए जाने की अंतिम तिथि, यानी कि जो लास्ट डेट होती है एग्जामिनेशन के फॉर्म फिल होने की, ठीक है, तो आवेदन पत्र स्वीकार किए जाने की अंतिम तिथि तक अभ्यर्थियों को भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से स्नातक उपाधि अवश्य धारित करनी चाहिए। यानी कि जब लास्ट डेट हो फॉर्म फिल करने की, उस डेट तक आपके पास स्नातक हो जाना चाहिए। यह आयोग सीधे तौर पर आपके नोटिफिकेशन में बात आपसे मेंशन करता है, आपको बताता है, ठीक है। दूसरा, अब जो ये हमारा बेसिकली जो 2024 का जो नोटिफिकेशन आया था उसमें लिखित परीक्षा एवं साक्षात्कार के माध्यम से विशिष्ट अर्हता के पद होते हैं। क्या लिखित परीक्षा और क्या लिखा है, साक्षात्कार, यानी कि दो बेस इसके होंगे। इसके आधार पर 2024 में कुछ पोस्टें आई थी, दो तीन एक्स्ट्रा पोस्टें थी जिसके लिए स्पेसिफिक क्वालिफिकेशन मांगा था। स्पेसिफिक क्वालिफिकेशन that means कि स्नातक के अलावा भी कुछ डिग्री आपके पास होनी चाहिए, वह योग्यता मांगा था। तो वो कौन कौन सी योग्यताएं थी जरा देख लेते हैं एक बार। और इसके अलावा हम लोग कुछ जिस जिस पोस्ट में हाइट अर्थात जिसमें ऊंचाई मांगता है और आईसाइड आपका देखता है, उस पर भी हम लोग चर्चा करेंगे। और इसके अलावा अन्य जो पोस्टें होती हैं बढ़िया बढ़िया SDM की, डीवाईएसपी की और अलग अलग, उस पर भी हम लोग चर्चा आगे करेंगे। तो 2024 के नोटिफिकेशन में एक पोस्ट थी आपके सामने, कौन सी, उत्तर प्रदेश कृषि श्रेणी दो का सेक्शन सी सांख्यिकी शाखा के अंतर्गत सांख्यिकी अधिकारी, बढ़िया पोस्ट मानी जाती है। हालांकि एक पोस्ट सहायक सांख्यिकी अधिकारी की भी होती है जो कि शायद ट्रिपल एससी से फिल होती है आई थिंक, है ना, या शायद लोअर से होती है आई थिंक. इसमें सांख्यिकी अधिकारी की पोस्ट है। अब इसकी क्वालिफिकेशन जरा एक बार हम लोग देख लेते हैं कि क्या थी इसकी क्वालिफिकेशन। तो भारत द्वारा विधि द्वारा, भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय में गणित, किससे, गणित या गणितीय सांख्यिकी या सांख्यिकी या कृषि सांख्यिकी, यानी कि जो स्टैटिस्टिक्स स्टैटिस्टिक्स होता है आपका, उसमें बेसिकली उपाधि या सरकार द्वारा उसके समकक्ष मान्यता प्राप्त कोई अर्हता हो आपकी, ठीक है, ध्यान रखिएगा। और इसके अलावा जो आयोग होता है वो क्या करता है, कुछ डिग्रियों के इक्विवेलेंट कुछ डिग्री को मानता है। तो वही बात यहां पर लिखी हुई है कि इसके अलावा एक जो है इनका पत्र संख्या है, उसके अकॉर्डिंग जो है क्या है कि और कौन सी समकक्षता में यानी कि इक्विवेलेंट डिग्री, इसके इसके इक्विवेलेंट और कौन सी डिग्री आती है, तो वो आती है आपकी भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय से गणित या गणितीय सांख्यिकी या सांख्यिकी या कृषि सांख्यिकी में स्नातकोत्तर उपाधि, ये इसके इक्विवेलेंट स्नातकोत्तर मतलब कि पीजी आपका होना चाहिए, ठीक है। तो ये इसके इस पोस्ट के इक्विवेलेंट है, यानी कि अगर ये योग्यता आप रखते हैं तो आप सांख्यिकी अधिकारी के लिए आप एलिजिबल हैं, जो है जो 2024 का नोटिफिकेशन आया था उसके रिकॉर्डिंग। अब अगर यही पोस्ट 25 में आती है तो सेम क्वालिफिकेशन यही आपकी रहेगी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। दूसरी पोस्ट थी सहायक नियंत्रक विधिक माप विज्ञान ग्रेड टू की पोस्ट। इसमें क्या था, इसमें था कि भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय से या विश्वविद्यालय से भिन्न किसी संस्था से जिसे किसी विधि के अधीन विश्वविद्यालय की मान्यता प्राप्त से या घोषित किया गया हो, या केंद्रीय सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त किसी विदेशी विश्वविद्यालय से एक विषय के रूप में भौतिकी यानी कि फिजिक्स या यांत्रिक अभियंत्रण सहित विज्ञान में उपाधि और देवनागरी लिपि में लिखित हिंदी का मतलब कार्यकारी का ज्ञान होना चाहिए। That means कि आपको जो है बेसिकली क्या होना चाहिए, भौतिकी या यांत्रिक अभियंत्रण सहित विज्ञान में उपाधि यानी कि ग्रेजुएशन आपका होना चाहिए। अगर यह है तो आप सहायक नियंत्रक विधिक माप विज्ञान ग्रेड टू के लिए एलिजिबल हैं, यानी कि जो साइंस में जो जिनके पास जो पीसीएम होता है, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ होता है, वह अभ्यर्थी इसमें जो है पार्टिसिपेट कर सकते हैं, राइट। चलिए आगे देखते हैं कौन सी पोस्ट है इसमें थी। दूसरा व्यवस्था अधिकारी व्यवस्थापक, अगर हम इसकी बात करते हैं बेसिकली, ठीक है, तो ये इसमें क्या है, भारत में विश्व द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय में स्नातक उपाधि, सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त किसी संस्था से hotel management and catering technology में डिप्लोमा, या फिर क्या होना चाहिए, भारत में विश्व द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय से होटल मैनेजमेंट कैटरिंग टेक्नोलॉजी में स्नातक उपाधि, ठीक है, ध्यान रखिएगा। बाकी नोट लिखा है कि अनिवार्य शैक्षिक अर्हता के अंतर्गत उल्लिखित सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त किसी संस्था से होटल मैनेजमेंट एंड कैटरिंग में टेक्नोलॉजी में डिप्लोमा में डिप्लोमा की अवधि तीन वर्षीय होगी। जो लोग 2024 का नोटिफिकेशन देखे होंगे या नहीं देखे होंगे वो लोग भी जरा देख लें। आगे हम लोग अभी SDM वगैरह पर चर्चा करेंगे, लेकिन यह पोस्ट 24 में क्या थी, स्पेसिफिक थी, तो इसको जरा ध्यान से सुन लेना, ठीक है। उपनिबंधक के लिए कौन सा चाहिए, विधि स्नातक, यानी कि उपनिबंधक की जो एक पोस्ट होती है विधि विधि स्नातक, यानी कि जिन्होंने लॉ की डिग्री ली होगी वह लोग इस पोस्ट के लिए उपनिबंधक के लिए क्या है, एलिजिबल हैं। तो जरा एलएलबी वाले भैया लोग ध्यान ध्यान रखिएगा, आप लोग इस पोस्ट के लिए क्या है, एलिजिबल हैं, राइट। इसके अलावा सहायक निदेशक उद्योग यानी कि हथकरघा डिपार्टमेंट की बात करते हैं तो उसमें किसी विश्वविद्यालय से विश्वविद्यालय या किसी मान्यता प्राप्त संस्था से कला यानी कि आर्ट, फिर विज्ञान यानी कि साइंस, वाणिज्य यानी कि कॉमर्स, प्रौद्योगिकी यानी कि टेक्नोलॉजी में स्नातकोत्तर उपाधि या वस्त्रोद्योग में जो है कम से कम स्नातक उपाधि हो, यानी कि इस इतने में कला में, विज्ञान में, वाणिज्य में, प्रौद्योगिकी में स्नातकोत्तर यानी कि पीजी, या फिर वस्त्रोद्योग में कम से कम स्नातक, यानी कि या फिर ये इसमें इन विषयों में आप पीजी हो या फिर वस्त्रोद्योग में आपके पास ग्रेजुएशन की डिग्री हो, तो इसके लिए यानी कि जो ये पोस्ट लिखी है सहायक निदेशक उद्योग, इसके लिए आप क्या हैं, एलिजिबल हैं, ठीक है। चलिए दूसरा, अब बात करते हैं कि कुछ पोस्टें ऐसी होती हैं जिसके लिए आपको शारीरिक मापदंड यानी कि शारीरिक जो चीजें होती हैं वो उसकी भी आवश्यकता होती है, वो क्वालिफिकेशन में आपकी ऐड होती है। जैसे कि अगर हम बात करते हैं जैसे कि पुलिस उपाधीक्षक जिसको हम लोग डीवाईएसपी बोलते हैं, इसमें क्या कुछ अभी देखते हैं हम लोग कि क्या कुछ हाइट वगैरह मांगते हैं। इसके अलावा अधीक्षक कारागार बड़ी अच्छी पोस्ट होती है भैया, पावरफुल पोस्ट मानी जाती है, कई लोग जो है अधीक्षक कारागार की पोस्ट पर जो है प्रेफरेंस फिल करते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। इसके अलावा जिला कमांडेंट होमगार्ड अच्छी पोस्ट होती है, आबकारी निरीक्षक बड़ी अच्छी पोस्ट है, इसको लोग बड़ा खतरनाक पोस्ट मानते हैं आबकारी निरीक्षक को भैया, लोग पैसा कमाने के चक्कर में खूब जाते हैं नंबर दो का, लेकिन ध्यान रखना गलती मत करना नंबर दो के पैसे पर के लिए, ठीक है। अभी हम लोग आगे चर्चा करेंगे कि इसमें खूब पैसा मिलता है, नंबर दो कमा सकते हो लेकिन कमाना नहीं, ध्यान रखना ईमानदारी का पैसा कमाना है आपको। अभ्यर्थी PCS के हो इसलिए बड़ी ईमानदारी पूर्वक जो सरकार आपको देगी उतने में करना है, करप्शन नहीं करना है, ध्यान रखना है इस बात का, ठीक है। हालांकि आबकारी निरीक्षक की पोस्ट इसी मामले के लिए जानी जाती है, ठीक है। तथा उपकारापाल आदि उपलब्ध होने की दशा में संबंधित सेवा नियमावली अध्याचन के अनुरूप उन पर शारीरिक मापदंड लागू रहेगा जो कि निम्नवत है, यानी कि इनके जो क्वालिफिकेशन जो शारीरिक वाली है वो क्या कुछ है, आइए हम लोग इस पर चर्चा करते हैं। क्योंकि ध्यान रखिएगा कुछ पोस्टें ऐसी होती हैं जिसमें अगर आप लोग जो है जिनकी हाइट अच्छी है अगर, ठीक है, सब कुछ बढ़िया है, तो लोग उन पोस्टों के लिए क्या हो जाते हैं, एलिजिबल हो जाते हैं। अब कौन कौन सी पोस्टें हैं अभी हमने देखते हैं। तो सबसे पहले पुलिस उपाधीक्षक के लिए, यानी कि जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, डिप्टी एसपी बोलते हैं भैया, बड़ी खतरनाक पोस्ट मानी जाती है, पावरफुल पोस्ट होती है भैया डीवाईएसपी की। बढ़िया सी गाड़ी मिलती है आपको, बढ़िया से जो है गार्ड्स मिलते हैं, अच्छा सा मकान आपको मिलता है और बहुत पावरफुल होती है। आप सोचिए एक सिपाही आपके सामने आता तो थर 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 कांपने लगते हो, तो एक डंडा मारेगा छोटा सा खट करेगा, दम सिट्टी पुट्टी गुम हो जाती है। सोचो एक छोटे से सिपाही से आप डरते हो, छोटे सिपाही से, सोचो उसके अंदर इतनी पावर होती है। आप आप इंस्पेक्टर तो बड़ी बात हो गई, थाना अध्यक्ष बड़ी बात हो गई है ना, सायरन बजाते हो जैसे आता है थाना अध्यक्ष एकदम से बिल्कुल ऐसा लगता है कि पसीना पसीना हो, कितने बड़े तीस मार खाओ। थाना अध्यक्ष अगर आपके सामने आ गया आपकी सिट्टी पुट्टी गुम हो जाती है। सोचो आप, अब आप सोचो कि अगर आप डीवाईएसपी रहोगे, पुलिस उपाधीक्षक रहोगे, सोचो कितनी पावर आपके अंदर रहेगी, यू कांट इमेजिन, ठीक है। बड़ी पोस्ट मानी जाती है PCS के डीवाईएसपी, बड़ी पोस्ट होती है। जैसे जब आप UPSC का EXAM दोगे तो उसमें जैसे आईपीएस होता है, इसको हम लोग डीवाईएसपी बोलते हैं, इसको हम पीपीएस बोलते हैं। क्या पीपीएस बोलते हैं, ध्यान रखिएगा पीपीएस इसको, ठीक है। जैसे सेंट्रल में आईपीएस होता है वैसे डीवाईएसपी के लिए हम लोग पीपीएस बोलते हैं, आप लोग को शायद पता होगा। बड़ी पावरफुल पोस्ट है भाई साहब, ठीक है।
चलिए, इसके लिए क्या कुछ ऊंचाई वगैरह चाहिए, आइए हम लोग जरा देख लेते हैं इसको। तो जो आपके मेल कैंडिडेट हैं, यानी कि मेल कैंडिडेट में केवल पुरुष अभ्यर्थी हुए थे, अनारक्षित यानी कि जो अनरिजर्व्ड हैं, यानी कि जो जनरल कैटेगरी में आते हैं, ठीक है, नागरिकों के अन्य पिछड़े वर्गों और अनुसूचित जातियों हेतु कितनी हाइट है भैया 165 यानी कि 165 सेंटीमीटर की आपकी ऊंचाई होनी चाहिए। जरा कूद फांद लो, अभी भी समय है अगर आपने हाइट अभी नहीं है, ठीक है, कूद फांदो लंबे हो जाओगे। एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर। और सीना यानी कि जो आपका चेस्ट होना चाहिए सेंटीमीटर में कितना होना चाहिए, फुलाए फुलाने पर आपका सीना 84 यानी कि चेस्ट साइज आपका 84 होना चाहिए, ध्यान रखना। और 89 मतलब बिना फुलाए सॉरी 84 और फुलाने पर 89 सेंटीमीटर आपका होना चाहिए। जरा ध्यान रख लेना, थोड़ा सा पुशअप वगैरह करो, अगर नहीं कर सकते हो तो थोड़ा सा एक्सरसाइज करो, रजाई में लेटे रहोगे तो कुछ नहीं हो पाएगा, ठीक है, तो एक्सरसाइज करो। दूसरा, अनुसूचित जो जनजातियां होती हैं उनके लिए अगर हम हाइट की बात करते हैं तो 160 सेंटीमीटर और 79 बिना फुलाए सेंटीमीटर इसकी साइज होनी चाहिए सीने की, और 84 फुलाने पर होनी चाहिए। दूसरा, केवल महिला अभ्यर्थियों हेतु अनारक्षित नागरिकों के अन्य पिछड़ा वर्गों और अनुसूचित जातियों के लिए कितना, फीमेल्स के थोड़ा कम रहता है तो फीमेल के लिए कितना हो गया 152, इनकी क्या है ये बेसिकली इनकी हाइट है, और यहां पर चेस्ट वगैरह यहां पर नहीं देखा जाता है, ठीक है। तो ये हो गया भैया आपका 152। महिला अभ्यर्थी जरा ध्यान दीजिएगा, एक सौ बावन सेंटीमीटर की आपकी जो हाइट होनी चाहिए डिप्टी एसपी के लिए अगर आपका सपना है बनने का तो ध्यान रखिएगा, यानी कि पुलिस उपाधीक्षक बनना है अगर आपको तो 152 सेंटीमीटर आपकी जो है हाइट होनी चाहिए, ध्यान रखिएगा। इसके अलावा जो अनुसूचित जनजातियां हैं उनके लिए बहुत कम कर दिया गया, उनके लिए 147 ही किया गया है सेंटीमीटर, और उनके लिए भी चेस्ट साइज नहीं है। और सभी श्रेणियों की महिला अभ्यर्थी हो तो न्यूनतम जो वजन है यानी कि जो उनका वेट है वो कितना है, 40 किलोग्राम का है, और बाकी के लिए लागू नहीं है, ठीक है। चलिए, तो ये हो गया कुछ चीजें जो यहां पर इंपॉर्टेंट थी। और अब हम बात कर लेते हैं जिला कमांडेंट होमगार्ड जो एक पद होता है, अच्छी पोस्ट ये भी मानी जाती है। इसके लिए अगर हम बात करते हैं तो पुरुष अभ्यर्थियों के लिए हाइट 167 है, एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर, और बिना फुलाए सीना 84 सेंटीमीटर और बिना और फुलाने पर 89 सेंटीमीटर। महिला अभ्यर्थी यानी कि फीमेल कैंडिडेट के लिए 150 सेंटीमीटर उनकी ऊंचाई होनी चाहिए, और बिना फुलाए चेस्ट उनका 79 और 84 जो है होना चाहिए। पुरुष अभ्यर्थियों कुमाऊं और गढ़वाल मंडलों और अनुसूचित जनजाति अभ्यर्थियों के लिए 160 और सीना बिना फुलाए 84 सेंटीमीटर और फुलाने पर 89 सेंटीमीटर, यह भी आपको क्या करना है, ध्यान देना है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट है अधीक्षक कारागार, बढ़िया पोस्ट मानी जाती है भैया, आराम से चिल मार के बढ़िया रहो। और एक मूवी आपने देखी होगी, कौन सी देखो ध्यान नहीं आ रही, सनी देओल वाली शायद है ना, जिसमें वो अधीक्षक जेल अधीक्षक रहता है, बड़ा खतरनाक रहता है ना, बहुत खतरनाक कि मैं तो यहाँ का शहंशाह हूं, बहुत पावरफुल होती है, राजा आदमी बनते हो आप किसके लिए, कारागार के जेल के आप राजा होते हो, समझ लो, बहुत बड़ी अच्छी पोस्ट होती है अधीक्षक कारागार। इसके लिए ऊंचाई 168 सेंटीमीटर, आप देखो मजेदार बात है, यहां पर एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर आपकी जो है हाइट दी गई। क्यों?
अब जेल में रहोगे भैया, खतरनाक खतरनाक कैदी रहेंगे, और तुम छुटकू से रहोगे ना तो डरा देगा तुमको भी, कोई चोर आएगा ना मारेगा एक डंडा, तुमको खुद ही गिर जाओगे फट से। इसलिए हट्ठे कट्ठे होने चाहिए, हाइट एकदम तगड़ी होनी चाहिए, बढ़िया से मस्त पर्सनालिटी होनी चाहिए, क्योंकि आप चोरों के बीच में रहोगे, डकैतों के बीच में रहोगे भाई साहब, ठीक है। तो वहां पर आपकी जो हाइट होनी चाहिए, दमदार पर्सनालिटी आपकी होनी चाहिए, ठीक है। तो वहां पर 168 सेंटीमीटर और कुमाऊं और गढ़वाल संभाग के अभ्यर्थियों की दशा में 163 सेंटीमीटर, ठीक है। इसके अलावा सीने के घेराव की अगर बात करते हैं तो 81.3 सेंटीमीटर बिना फुलाए और 86.3 सेंटीमीटर फुलाने पर, और आई साइड आपकी सिक्स बाई सिक्स की होनी चाहिए। ये तीनों पैरामीटर्स पर अगर आप जो है हैं तो फिर आप अधीक्षक कारागार पद हेतु के लिए एलिजिबल रहेंगे, ठीक है। ध्यान रखिएगा, आप ऐसे ही टिक लगा दोगे पोस्ट पर और आगे अगर माप आपके इसकी फिजिकल की होगी तो आप फिर क्राइटेरिया में अगर नहीं आओगे तो फिर आप नहीं इस पद, पद के लिए रहोगे, ठीक है, ध्यान रखना। तो ये सब चीजें आप पहले से नाप जोख लेना अपने अच्छे को, ठीक है, पर्सनालिटी बना लेना। इसके अलावा आबकारी निरीक्षक की अगर बात करते हैं तो उसके लिए पुरुष अभ्यर्थियों की हाइट 167 सेंटीमीटर होनी चाहिए और बिना फुलाए सीना 81.2 सेंटीमीटर और फुलाने पर 86.2 सेंटीमीटर। महिला अभ्यर्थियों जिनमें अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति आती हैं उनके लिए हाइट 147 सेंटीमीटर, चेस्ट इधर नहीं है। दूसरा, अन्य महिला अभ्यर्थियों के लिए 152 सेंटीमीटर की क्या है हाइट यहां पर लिमिट दे रखी है कि न्यूनतम एक सौ बावन सेंटीमीटर तो आपका होना ही होना चाहिए आबकारी निरीक्षक के लिए, यानी कि मेल्स के लिए 167 सेंटीमीटर। महिला अभ्यर्थियों में जिनके अंतर्गत जो कि अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति आती हैं उनकी हाइट 147 सेंटीमीटर और जो अदर महिला हो गई उनके लिए 152 सेंटीमीटर की जो है हाइट जो है यहां पर लिमिटेशंस लगाई गई कि इतना भैया आपका होना ही होना चाहिए, तब जाकर के आपका निरीक्षक के लिए आप एलिजिबल रहेंगी या रहेंगे, ठीक है। बात समझ आ गई हमारी, चलो आगे बढ़ते हैं। ये स्पेसिफिक पोस्टें थी जो कि PCS 2025 में मेंशन थी, सॉरी 24 में मेंशन थी, और यही सेम क्वालिफिकेशन आपको अलग-अलग दे अगले नोटिफिकेशन में 25 वाले में भी देखने को मिलेगी। उपकारापाल का एक पद होता है, उपकारापाल में जो पुरुष अभ्यर्थी होते हैं उनकी हाइट 168 सेंटीमीटर और सीना यानी कि चेस्ट की माप बिना फुलाए 81.3 सेंटीमीटर और न्यूनतम जो है 5 सेंटीमीटर, ये थोड़ा सा गलत लिख गया है, इसको हटा दो, ये कुछ मिस्टेक हो गई, खैर इसको क्लियर कर देंगे बाद में हम। इसके अलावा महिला अभ्यर्थियों के लिए अगर हाइट की हम बात करते हैं तो 152 हो गया और वजन कितना हो जाएगा 45 से लेकर 58 किलोग्राम जो है इसका क्या हो जाएगा वजन हो जाएगा। अनुसूचित जनजाति के अभ्यर्थियों की दशा में ऊंचाई की माप कितनी है, पुरुष के लिए 160 सेंटीमीटर और महिला के लिए 147 सेंटीमीटर जो है बेसिकली इसकी क्या है माप है जो है हाइट की इनके लिए, ठीक है। तो ये बेसिकली उपकारापाल पद के लिए हो गए। अब हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और बेसिकली आयु सीमा की बात हमने आपको बता दी, ठीक है। हालांकि ये 2024 की बातें यहां पर मेंशन है, ठीक है, कंफ्यूज मत होना। जब 25 का आएगा नोटिफिकेशन तो उसमें बातें अलग लिखी रहेंगी। जैसे 24 वाले के लिए 1 जुलाई 2024 को 21 वर्ष की आयु अवश्य पूरी करनी चाहिए और उन्हें 40 वर्ष से अधिक आयु का नहीं होना चाहिए। मतलब न्यूनतम 21 और अधिकतम 40 सामान्य अभ्यर्थियों के लिए होता है। बाकी इसमें छूट वगैरह भी होती है, आइए हम लोग इसको थोड़ा देख लेते हैं, ठीक है। तो इसको आप छोड़ दीजिए क्योंकि ये 2024 के अकॉर्डिंग था, इसको आप हटा दीजिएगा, ठीक है। बाकी दिव्यांगजनों के हेतु कुछ कुछ छूट होती है। आइए अधिकतम आयु सीमा में किसकी छूट होती है इतना आप मत पढ़िएगा, इसको आप कट कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि 2024 के नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग था, ठीक है। लेकिन इतना ध्यान रखिएगा कि न्यूनतम आयु 21, अधिकतम 40, लेकिन 40 के अलावा भी आपको छूट मिलती है। कब कब मिलती है, किस स्थिति में मिलेगी, उसको हम देखते हैं यहां पर जरा आगे। तो अधिकतम आयु सीमा में छूट की अगर बात करते हैं तो उत्तर प्रदेश के अनुसूचित जाति, उत्तर प्रदेश के अनुसूचित जनजाति और उत्तर प्रदेश के अन्य पिछड़ा वर्गों के अभ्यर्थियों, उत्तर प्रदेश के वर्गीकृत खेलों के कुशल खिलाड़ियों, उत्तर प्रदेश राज्य सरकार के राजकीय कर्मचारियों, उत्तर प्रदेश के बेसिक शिक्षा परिषद शिक्षक यानी कि जो टीचर होते हैं बेसिक शिक्षा में, शिक्षणेतर कर्मचारियों तथा उत्तर प्रदेश के अनुदानित माध्यमिक विद्यालयों में कार्यरत शिक्षकों कर्मचारियों के लिए अधिकतम आयु सीमा में 5 वर्ष तक के लिए अनुमति होगी। यानी कि अगर इनमें से किसी में एक सम्मिलित है तो आपके लिए 40 से ऊपर यानी कि 45 साल की आपकी एज लिमिट होगी, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये बात आप लोग ध्यान रखिएगा, इस पॉइंट को आप हटा दीजिएगा क्योंकि ये बेसिकली 24 के अकॉर्डिंग था। उत्तर प्रदेश के समाज के दिव्यांग अभ्यर्थियों के लिए अधिकतम आयु सीमा 15 वर्ष अधिक होगी, यानी कि अगर आप दिव्यांग हैं तो 15 वर्ष आपको एक्स्ट्रा मिलेगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश के जो कमीशन प्राप्त अधिकारियों, अल्पकालिक कमीशन प्राप्त अधिकारियों, भूतपूर्व सैनिकों के लिए अधिकतम आयु सीमा में सेना में की गई सेवा अवधि प्लस 3 वर्ष के बराबर छूट भी अनुमन्य इसमें होगी। तो ये सब आप लोग देख लीजिएगा, ये बात की बातें हैं, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा, जिसके लिए आप वेट कर रहे हैं। वेट किसके लिए है? वेट आपको SDM की पोस्ट के लिए, लेकिन उसके पहले एक थोड़ी सी सूचना मैं आपको दे दूं कि 2025 के लिए फाउंडेशन कोर्स PCS के लिए हम लोगों ने लॉन्च किया है, जहां पर आपको बेसिकली रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे इंटीग्रेटेड, ठीक है। इसके अलावा एनसीईआरटी का हमारा बेस होगा, एनसीईआरटी के बिहाफ पे हम लोग जो है लेक्चर्स को कराएंगे, रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर होगा और वो शेड्यूल के अकॉर्डिंग आपको बेसिकली दिया जाएगा, ठीक है। इसके अलावा एक्सपीरियंस टीचर्स होंगे, आपको पर्सनल इंटरेक्शन डाउट सेशन आपके लिए अलग से होगा। इसके अलावा रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर होंगे आपको एंड्रॉयड एप्लीकेशंस और वेबसाइट पर दोनों पर चलेंगे, ठीक है। वेबसाइट पर अभी थोड़ा सा समस्या आ रही है लेकिन वो चल जाएगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। इसके अलावा सभी प्रीवियस ईयर पेपर कराए जाएंगे, चाहे वो प्री के हों चाहे वो मेंस के हों, सभी आपको वीडियो लेक्चर के माध्यम से आपको प्रीवियस ईयर पेपर करा दिए जाएंगे, प्री प्लस मेंस दोनों के। टेस्ट सीरीज भी आपको दी जाएगी जिसमें प्री की टेस्ट सीरीज होगी और मेंस की टेस्ट सीरीज भी आपको मिलेगी इसमें। इसके अलावा रेगुलर टॉपिक वाइज टेस्ट होगा आपको टेलीग्राम ग्रुप के माध्यम से, आपको क्विज होगी उसकी डेली। इसके अलावा कोर्स वैलिडिटी की अगर बात करते हैं तो 18 महीने की आपकी कोर्स की वैलिडिटी होगी। तीसरा, रिवार्ड्स के लिए और रिवार्ड्स आपको प्रदान किया जाएगा अगर आप लोग Interview के लिए क्या होते हैं, क्वालिफाई हो जाते हैं, यानी कि अगर आप मेंस क्वालिफाई करके Interview के लिए आप जाते हैं तो वहां पर आपकी फीस क्या होगी, रिफंड कर दी जाएगी। इसके अलावा अगर बात करते हैं तो सीसैट के लिए अलग से कोर्स आपको दिया जाएगा, उसी में रहेगा, ठीक है। और सभी जो कोर्स आपको जितने भी चीजें इसमें दी जाएंगी बहुत ही मिनिमम फीस पर आपको ये कोर्स लॉन्च किया जा रहा है, जिसकी फीस बहुत न्यूनतम है। और अधिक जानकारी के लिए बेसिकली अगर आप चाहते हैं तो 6307495944 या फिर 9506742546 पर आप लोग जो है Whatsapp या कॉल कर सकते हैं, ठीक है। बाकी अगर 2025 को लेकर कोई जिज्ञासा है, PCS की तैयारी को लेकर कोई जिज्ञासा है, 2024 में कोई दिक्कत है, तो उसके लिए आप लोग गूगल फॉर्म फिल करिएगा। गूगल फॉर्म फिल करने के बाद आप लोग सबमिट कर दीजिएगा। उसके बाद आपके पास मेरे द्वारा या किसी अन्य टीचर के द्वारा कॉल आएगी। आपके मन में जो भी डाउट होंगे तैयारी को लेकर के, आप अपनी जिज्ञासाओं को शांत कर सकते हैं, प्रॉब्लम को शॉर्ट आउट कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अब हम आते हैं सीधे जो है एक बड़ी पोस्टों के लिए, जिसके लिए आप इतनी देर से इंतजार कर रहे थे। वो पोस्ट है आपकी SDM की, ठीक, किसकी है? SDM की। बहुत पावर होती है भाई साहब और बड़ी अच्छी पोस्ट मानी जाती है, लेकिन यह तभी आप कर पाएंगे जब आप अभी से क्या करेंगे, मेहनत करेंगे, जबरदस्त तरीके से आप मेहनत करेंगे। और ये बेसिकली जो यहां से हमने जो पोस्टें आपको बतानी शुरू करेंगे हम लोग, यह बेसिकली क्या है, इसमें जो है क्या होगा कि अलग-अलग प्रकार की पोस्टें हैं। ध्यान रखिएगा कि अधिकतर पोस्टों के लिए न्यूनतम अर्हता आपकी क्या होनी चाहिए, स्नातक होनी चाहिए, लेकिन कुछ-कुछ पोस्टों के लिए क्या होनी चाहिए, अलग-अलग अर्हताएं होती है जो हमने आपको बता दी हैं, ठीक है। अभी यहां पर भी हम लोग कुछ पोस्टों की चर्चा करेंगे जिसमें अलग-अलग क्वालिफिकेशन की डिमांड आपकी होती है। ध्यान रखिएगा PCS में केवल SDM की ही पोस्ट नहीं होती है। बहुत सारे अभ्यर्थी ये सोचते हैं कि पीसीएम, PCS का Exam देंगे तो SDM बन जाएंगे, ऐसा नहीं है। PCS में SDM, डिप्टी एसपी, बीएसए जैसे बड़ी पोस्टें होती हैं, टॉप मोस्ट पोस्टें होती हैं, लेकिन इसके अलावा बहुत प्रकार की अन्य पोस्टें भी होती हैं। जैसे लोग सोचते हैं कि UPSC का Exam देंगे हम लोग सिविल सर्विसेज का तो आईएएस बन जाएंगे, मतलब डीएम बन जाएंगे, आईपीएस बन जाएंगे। उसके अलावा भी आपकी बहुत सारी पोस्टें होती हैं, जैसे कि आईएएस, आईपीएस, आईआरएस, ठीक है, इस, इसके अलावा आईआरटीएस, इंडियन पोस्टल सर्विस, बहुत प्रकार की पोस्टें वहां पर होती हैं। ठीक उसी प्रकार से PCS में भी अलग-अलग प्रकार की पोस्टें होती हैं। ध्यान रखिएगा इसमें जो है बेसिकली जो ग्रेड पे आपका होता है 5400 का होता है। ध्यान रखिएगा अगर अधिकतर पोस्टों की अगर हम बात करते हैं, अधिकतर पोस्टों की जो ग्रेड पे होता है वो 5400 का होता है। कितने का होता है? 5400 का होता है। 5400 की ग्रेड पे पर अगर हम बात करेंगे सैलरी की, अप्रॉक्स 70 प्लस थाउजेंड सैलरी आपकी, 70,000 प्लस सैलरी जो है आपकी इसकी जाती है जो है, अगर आप जो है SDM की पोस्ट को धारित करते हैं तो 70 प्लस सैलरी आपकी जाएगी, आराम से आती है, ठीक है।
एक पोस्ट और होती है मजिस्ट्रेटियल पावर की, बड़ी अच्छी पोस्ट मानी जाती है, ग्रेड पे उसका कम होता है, एनटी की, किसकी? एनटी की, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, नायब तहसीलदार, और इसके साथ शायद इसका ग्रेड पे जो होता है बयालीस सौ होता है। कितना होता है? बयालीस सौ। हालांकि अगर आपको पावर लेनी है तो एनटी का पद आपके लिए अच्छा हो सकता है, ठीक है, मजिस्ट्रेटियल पावर आपको मिलती है, सैलरी कम होती है लेकिन पावरफुल पोस्ट मानी जाती है, हालांकि काम एनटी पर बहुत होता है। एक बात ध्यान रखिएगा कि जब आप प्री का फॉर्म फिल करते होंगे तो वहां पर पोस्ट आपको सभी नहीं दिखती है कि कौन कौन सी पोस्टें हैं। वहां पर नोटिफिकेशन में सिर्फ वही पोस्टें PCS में आपको मिलेंगे मिलेंगी प्री वाले नोटिफिकेशन में, जिसमें स्पेसिफिक क्वालिफिकेशन होता है, जिसमें विशेष अर्हता की मांग करता है, वही पद आपको दिखाए जाते हैं, बाकी अन्य पदों की अर्हताएं आपको नहीं दिखाई जाती हैं। अन्य पदों की अर्हताएं और कौन कौन से पद उस वर्ष के PCS के नोटिफिकेशन में शामिल हैं, ये आप तब जान पाते हैं जब आप प्री क्वालिफाई करते हैं और Mains का जब आप फॉर्म फिल करते हैं तो वहां पर एक जिसको हम बोलते हैं, जब आप Mains का फॉर्म फिल करते हैं तो उसको बोलते हैं हम DAF, details application form DAF, और वहां पर पोस्ट प्रेफरेंस में आपसे मांगा जाता है कि किस किस पोस्ट को आप स्टार्टिंग में मानते हो, पहली प्रेफरेंस आपकी क्या है। वहां पर सभी पदों की पदों के नाम, संख्या और उनकी योग्यताएं जो है कुछ इस प्रकार से आपकी शामिल होती हैं। ये हमने 2018 का जो आपका डैफ था वहां से हमने इसको पिक किया है, ठीक है, और वहां पर 2018 में कौन कौन सी पोस्टें थी उसी के आधार पर हमने कुछ यहां पर बताने की कोशिश की है। तो पहली पोस्ट आपके डिप्टी कलेक्टर की है, जिसका जोश, जिसका जुनून आपके अंदर जी भर के रहता है। और SDM के बारे में थोड़ा सा हम लोग दो तीन पॉइंट चर्चा कर लेंगे और उसके आगे हम लोग एक नया वीडियो SDM के बारे में बताएंगे, ठीक है। तो पे बैंड आपका पंद्रह हजार छह सौ से लेकर उनतालीस हजार एक सौ होता है। ग्रेड पे भैया इसका कितना है? चौवन सौ है। SDM की पोस्ट मिलती है, बड़ी पावरफुल होती है, नीली बत्ती लगी आजकल गाड़ी मिलती है, गार्ड्स आपको मिलते हैं, मकान आपको मिलता है, बहुत सारी सुविधाएं अन्य होती हैं, बिजली का किराया से लेकर के मतलब बिजली जो रेंट होता है आपका बिजली का, बहुत सारे खर्चे आपको सरकार पे करती है आपके लिए, और बड़ी जो है पावरफुल पोस्ट मानी जाती है। इसकी जो प्रमोशन होता है इस पर तो आज हम लोग चर्चा नहीं करेंगे, चर्चा हम लोग किसी अन्य वीडियो में SDM पर अलग से कर लेंगे। लेकिन इतना ध्यान रखिएगा कि SDM अगर आप इस उम्र में बन जाते हैं, इस कम एज में बन जाते हैं, आगे आप बड़े लेवल तक डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट से लेकर के अन्य बड़ी पोस्ट पर आप जो है अपने को धारित करेंगे, यानी कि बढ़िया जो है आप जो है काम कर पाएंगे। ध्यान रखिएगा कि अगर आप जल्दी से जल्दी SDM बन जाते हैं तो बाद में आपको भैया SDM बनने के बाद आपको आईएएस कैडर मिल जाता है। क्या मिल जाता है? आईएएस कैडर आपको अलॉट हो जाता है भैया। ध्यान रखिएगा, आप लोग नहीं जानते होंगे, तो मेहनत जबरदस्त करिए और जो है आपको प्रॉपर आईएएस कैडर मिल जाए सात आठ दस सालों में, ये बड़ी अच्छी बात होगी। लेकिन इसके लिए आप कम उम्र में अगर बन जाएंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। तो चौवन सौ ग्रेड पे चाहिए होगा और इसके लिए सिर्फ और सिर्फ स्नातक की डिग्री होनी चाहिए, लेकिन कुछ अधिमानी अर्हताएं होती हैं, यानी कि अगर कुछ एक्स्ट्रा आपके पास क्वालिफिकेशन है तो आपको छूट मिलती है, ज्यादा उसमें आपको डिस्काउंट मिल दिया, दिया था एक तरीके से कह लीजिए। यानी कि अगर एनसीसी में अगर आपका बी प्रमाण पत्र हो, क्या बी प्रमाण पत्र, तो आपको नंबर आपको एक दो एक्स्ट्रा मिलते हैं, ठीक है।
या प्रादेशिक प्रादेशिक सेना में न्यूनतम दो वर्ष की अवधि की सेवा की हो। तो अगर ये दो क्वालिफिकेशन आपकी अगर अलग से हैं तो आपको क्या होता है, आपको प्रेफरेंस दिया जाता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। दूसरा, पुलिस उपाधीक्षक, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, पीपीएस बोलते हैं बेसिकली, या आपको इसको हम लोग क्या बोलते हैं, डीवाईएसपी बोलते हैं, डिप्टी एसपी बोलते हैं। इसका ग्रेड पे भी भैया चौवन सौ रुपए है, बड़ी अच्छी पोस्ट मानी जाती है। और इसमें स्नातक क्वालिफिकेशन चाहिए, यानी कि ग्रेजुएशन चाहिए, और ग्रेजुएशन के अलावा शारीरिक मापदंड चाहिए, जो कि अभी हमने आपसे चर्चा कर ली कि भैया डीवाईएसपी के लिए आपको 160 जो है फाइव सेंटीमीटर की आपकी जो है हाइट होनी चाहिए न्यूनतम कम से कम आपकी, ठीक है। बाकी चेस्ट साइज भी हमने आपको बताया था वहां पर, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखिएगा कि अगर आपको डिप्टी एसपी बनना है, ठीक है, पुलिस उपाधीक्षक बनना है, तो उसके लिए शारीरिक मापदंड होना चाहिए और स्नातक की डिग्री आपकी मिनिमम होनी होनी चाहिए, ठीक है। इसके अलावा असिस्टेंट कमिश्नर वाणिज्य कर, यानी कि जो कॉमर्शियल कमिश्नर होते हैं, उसके लिए स्नातक तथा देवनागरी लिपि में हिंदी का ज्ञान और प्रादेशिक सेना में अगर आप न्यूनतम दो वर्ष की आपने सेवा की हो या एनसीसी का बी प्रमाण पत्र प्राप्त किया हो तो आपके लिए एक्स्ट्रा मिलेगा मार्क्स इसमें, ठीक है, ध्यान रखिएगा। बड़ी अच्छी पोस्ट होती है, इसमें भी आपको बढ़िया से गार्ड आपको मिलता है, गनर मिलते हैं, है ना, खट से आपका गाड़ी खोलेंगे, गेट खट से खोलेंगे, बढ़िया तरीके से स्टार लगा के चलोगे बढ़िया तरीके से, बड़ी अच्छी पोस्ट मानी जाती है, बहुत पावरफुल पोस्ट होती है और जबरदस्त इसमें आपको जो है बढ़िया काम करने का मौका मिलता है और लोगों की सेवा करने का आपको मौका मिलता है। ये दोनों पोस्टें जो यहाँ पर आपकी मेंशन है भाई साहब, बहुत ही सुंदर पोस्टें हैं ये, बहुत लाजवाब पोस्टें हैं और इन्हीं के लिए अभ्यर्थी विशेषकर जो है तैयारी करता है अपनी PCS की, खासकर नंबर वन पोस्ट आपकी ये मानी जाती है, नंबर दो पोस्ट आपकी यह मानी जाती है। तो इसमें आपको जबरदस्त जो है हायरार्की मिलती है, जबरदस्त जो है आपको जो है सम्मान, आपको आदर, आपको समाज में एक अलग जो है नजरिए से देखा जाता है। और यदि आप पढ़ेंगे लिखेंगे नहीं तो ऐसे घूमते रहेंगे तो कुछ नहीं होगा आपका, ठीक है। तो यह पद आपके लिए बड़ा मजेदार है, इसके लिए हम दिन रात मेहनत करते हैं। ये दोनों पद आपके लिए बहुत सुंदर हैं, इसके लिए जबरदस्त मेहनत करिए। और PCS ने जो बैच लॉन्च किया है, आप चाहें तो उसे जुड़ करके अपनी तैयारी कर सकते हैं या जिस भी माध्यम से आप करना चाहते हैं, सेल्फ स्टडी या किसी अन्य संस्था से आप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। लेकिन मेहनत जबरदस्त करिए, बहुत पावर आपको मिलती है। इसमें भी सरकारी आवास आपको बढ़िया बंगला मिलता है, बढ़िया अच्छा खासा, और इसमें भी बढ़िया अच्छा खासा आपको बंगला बढ़िया सरकारी सुविधाओं के साथ में आपको मिलता है, माली वाली बाग वाग बढ़िया पेड़ पौधे सब मिलते हैं आपको, बहुत बहुत अच्छा रहता है, ठीक है। तो बढ़िया तरीके से आपको मेहनत इसमें करनी है। सैलरी सत्तर हजार प्लस दोनों के लिए होती है, चौवन सौ ग्रेड पे इसका दोनों है। प्रमोशन बढ़िया होता है आपका, ठीक है। बाकी एस डिप्टी एसपी के बाद आप जो है क्या क्या प्रमोशन आपका होता है, SDM, एडीएम, फिर सीडीओ, फिर बाकी डीएम, हम लोग एक बार अलग से SDM पर बनाएंगे वीडियो, फिर उस पर हम लोग चर्चा करेंगे, ठीक है। दूसरा और कौन सी पोस्टें होती हैं इसमें भैया, सहायक संभागीय परिवहन अधिकारी, इसमें भी इसका भी ग्रेड पे जो है बेसिकली कितना होता है, इसका ग्रेड पे भी भैया ये मैट्रिक्स लेवल इसका टेन होता है और ग्रेड पे इसका भी चौवन सौ होता है लगभग लगभग, ठीक है, ध्यान रखिएगा। सहायक संभागीय परिवहन अधिकारी परिवहन अनुभाग में होता है और इसके लिए भी अगर आपने प्रादेशिक सेना में न्यूनतम दो वर्ष की अवधि अगर पूरी की हो या एनसीसी का बी प्रमाण पत्र अगर आपके पास हो तो आपको क्या होगा, एक्स्ट्रा मार्क्स मिलेंगे। और स्नातक इसकी मिनिमम क्वालिफिकेशन होती है। खंड विकास अधिकारी भैया, क्या वीडियो, कौन सा वीडियो होता है जिसमें आपको बेसिकली ये वाला ये V sorry V D O video, ये वाला वीडियो नहीं, ये ग्राम विकास अधिकारी होता है, ये खंड विकास अधिकारी है वीडियो, ये बड़ी पोस्ट होती है अपने आप में, ठीक है। एक तो वीडियो होता है, वैन वाला वी होता है, उसको बोलते हैं ग्राम विकास अधिकारी, जो कि आपको यूपी ट्रिपल सी से कराता है एग्जाम। और एक होता है B D O, B D O, bat वाला बी, ठीक है, ये होता है आपका ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर, यानी कि खंड विकास अधिकारी। अच्छी पोस्ट होती है, इसका भी ग्रेड पे क्या होता है, चौवन सौ होता है। न्यूनतम स्नातक डिग्री होती है और कुछ नहीं होता है। और अगर आपने न्यूनतम सेना, न्यूनतम जो है दो वर्ष की सेवा सीखी हो सेना में या एनसीसी का बी प्रमाण पत्र हो तो आपको एक्स्ट्रा मिलता है, ठीक है, मार्क्स। जिला कमांडेंट होमगार्ड के लिए न्यूनतम स्नातक होना चाहिए और शारीरिक मापदंड होना चाहिए, जो कि अभी हमने आपको वहां पर बताया था। चौवन सौ ग्रेड पे इसका भी होता है, यानी कि इसके भी सत्तर प्लस सत्तर हजार प्लस इसकी भी सैलरी होती है। यह भी अच्छी पोस्ट मानी जाती है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है अधीक्षक कारागार, इसके बारे में भी हमने आपको बताया ही कि आप समझ लीजिए जिले के राजा होते हैं, बढ़िया पोस्टें होती हैं और इसके लिए भी शारीरिक मापदंड चाहिए होता है, स्नातक के साथ में शारीरिक मापदंड, और इसका भी ग्रेड पे कितना होता है भैया, चौवन सौ ग्रेड पे इसका भी होता है। बहुत अच्छी पोस्ट होती है आपकी, समझ लीजिए राजा आदमी बनते हो जिला के जिला कारागार के, एकदम खूब बड़ा कारागार होता है, आप सभी लोग जानते होंगे, आपके जिले में कारागार होगा, पूरे समझ लीजिए आपका पूरा किला होता है, बादशाह होता है, समझ लीजिए राजमहल होता है एक तरीके से, बहुत बढ़िया पोस्ट होती है। तो इसके लिए भी न्यूनतम ग्रेजुएशन और प्लस जो शारीरिक मापदंड जो हमने आपको बताए थे अभी लास्ट में, वो आपका होना चाहिए। इसके अलावा अधिशासी अधिकारी, यह भी एक अच्छी पोस्ट मानी जाती है, सहायक नगर आयुक्त, ठीक है, और इसमें स्नातक इसकी भी क्वालिफिकेशन होती है और इसमें भी आपका जो ग्रेड पे होता है चौवन सौ का हो, इसमें भी ग्रेड पे होता है। ध्यान रखिएगा PCS की अधिकतर जो पोस्टें होती हैं चौवन सौ की होती है, एक पोस्ट जो नायब तहसीलदार की होती है जिसकी ग्रेड पे बयालीस सौ होता है, बाकी लगभग लगभग सभी पोस्टों का ग्रेड पे चौवन सौ होता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं हम। नेक्स्ट है वाणिज्य कर अधिकारी, वाणिज्य कर, ठीक है, ये कमर्शियल जो टैक्स कमिश्नर जो होता है इसका भी ग्रेड पे बेसिकली कितना होता है, छियालीस सौ होता है। इसके ग्रेड पे क्या होगा, थोड़ा सा कम हो गया है, छियालीस सौ हो गया है, ठीक है, चौवन सौ इसका नहीं है, हालांकि पोस्ट अच्छी मानी जाती है, ठीक है। तो इसमें भी स्नातक और देवनागरी लिपि में हिंदी का ज्ञान आपको होना चाहिए, ठीक है। कोषाधिकारी, लेखाधिकारी, वित्त सेवाएं, इसमें भी स्नातक डिग्री केवल मिनिमम और चौवन सौ ग्रेड पे इसका भी होता है, ध्यान रखिएगा। इसके अलावा सहायक नियंत्रक विधिक माप विज्ञान ग्रेड, ठीक है, इसके बारे में भी अभी हमने आपको स्पेसिफिक क्वालिफिकेशन बताई थी आपको, जिसमें एक विषय के रूप में भौतिकी या यांत्रिक अभियंत्रण सहित विज्ञान में स्नातक उपाधि, ठीक है। बाकी देवनागरी लिपि में हिंदी में कार्य करने का ज्ञान आपको होना चाहिए। और अगर प्रादेशिक सेना में न्यूनतम दो साल की आपने सेवा की हो या कैडेट जो राष्ट्रीय जो एनसीसी है, राष्ट्रीय कैडेट कोर है, उसमें अगर आपने बी प्रमाण पत्र हासिल किया है तो आपको जो है एक्स्ट्रा मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। तो ये बेसिकली ये भी अच्छी पोस्ट है, खासकर पीसीएम वाले जो अभ्यर्थी हैं इसको फिल कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है गन्ना निरीक्षक एवं सहायक चीनी आयुक्त, यह भी एक पोस्ट होती है भैया आपके लिए, और इसका गेट पे भी चौवन सौ होता है, बढ़िया पोस्ट होती है। इसमें भी न्यूनतम जो अर्हता होती है आपकी क्या होती है, स्नातक होती है, यानी कि अगर आपने ग्रेजुएशन कर रखा है तो इस पोस्ट के लिए क्या है, एलिजिबल है, ठीक है। जब आप फॉर्म फिल करते हो ना तो ये मेंस का, तो उसमें पोस्टें प्रेफरेंस आती है, तो उसमें सीरियल नंबर आपको लगाना होता है। नंबर एक पर ये पोस्ट है, नंबर दो पर ये पोस्ट है। जैसे ये पोस्टें जो लगी हुई हैं, ये पोस्टें बेसिकली जो है लगी हुई हैं, मेरे फ्रेंड ने इसको फिल किया था दो हज़ार अठारह वाले में, ठीक है, उसका नहीं हुआ था, ये उसका पोस्ट प्रेफरेंस है जो हमने आपको बताया हुआ है, ठीक है। दूसरा सहायक श्रमायुक्त की अगर बात करते हैं तो इसका भी चौवन सौ ग्रेड पे है, और वाणिज्य विधि या एक विषय के रूप में अर्थशास्त्र या समाजशास्त्र के साथ में कला में स्नातक या उसके समकक्ष अन्य अर्हता, यानी कि देखो क्या लिखा है, वाणिज्य यानी कि कॉमर्स या लॉ या एक विषय के रूप में अर्थशास्त्र यानी कि इकोनॉमिक्स या सोशियोलॉजी के साथ में कला में आर्ट में स्नातक या उसके समकक्ष अन्य अर्हता। तो ये अन्य अर्हताएं यहां पर दी गई हैं। ये विशेष अर्हता का पद है क्या, सहायक श्रमायुक्त का, लेबर कमिश्नर शायद इसको बोलते हैं आई थिंक, ठीक है, लेबर लॉ कमिश्नर बोलते, labour law commissioner sorry labour commissioner बोलते हैं। बढ़िया पोस्ट मानी जाती है, इसको भी आप लोग रख सकते हैं, कट ऑफ कम जाती है इसके साथ, है ना। नेक्स्ट है जिला पंचायत राज अधिकारी, भैया डीपीआरओ इसको साथ बोलते हैं आई थिंक, है ना, बड़ी अच्छी पोस्ट मानी जाती है, जिला पंचायत राज अधिकारी इसको बोलते हैं, बड़ी पावरफुल पोस्ट मानी जाती है। डीपीआरओ साथ डिस्ट्रिक्ट में एक ही डीपीआरओ होता है आई थिंक, और ये डीएम का राइट हैंड माना जाता है। कौन? डीपीआरओ, जिला पंचायत राज अधिकारी, बहुत अच्छी पोस्ट होती है, चौवन सौ इसका ग्रेड पे होता है, मैट्रिक्स लेवल टेन होता है इसका, बहुत अच्छी पोस्ट है। अगर आप चाहें तो इसको आप SDM डिप्टी एसपी के बाद आप इसको रख सकते हैं, या एक पोस्ट होती है बीएसए की, इसमें नहीं था क्या, बीएसए, बीएसए बेसिक शिक्षा अधिकारी, बेसिक शिक्षा अधिकारी भी पोस्ट आप SDM डीवाईएसपी के बाद आप बीएसए को रख सकते हैं। अगर आपको एजुकेशन क्षेत्र में बढ़िया काम करना है तो जितने भी आपके जिले के स्कूल होते हैं सभी के समझ लीजिए आप हेड रहते हैं, बड़ी पावरफुल पोस्ट मानी जाती है, बड़ा सम्मान भी इस पोस्ट का, आप चाहें तो उसको भी फिल कर सकते हैं, ठीक है। बाकी जिला पंचायत अधिकारी अधिकारी चौवन सौ गेट पे है, ठीक है, लेकिन ध्यान रखिएगा बीएसए के लिए जो न्यूनतम जो अर्हता होती है पीजी होती है, यानी कि अगर आप जो है बेसिकली क्या है, अगर आपने पीजी कर रखा है तो ही आप जो है बीएससी की पोस्ट के लिए जो है क्या होते हैं, एलिजिबल रहते हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। <coughs> इसको बोलते हैं बेसिक शिक्षा अधिकारी, प्राइमरी जो टीचर होंगे भैया जानते होंगे बीएससी हिसाब से बड़ा डरते होंगे, ठीक है।
और इसी में एक पोस्ट होती है बीईओ की होती है, खंड शिक्षा अधिकारी की बोलते हैं। वो खंड शिक्षा अधिकारी तो भैया तानाशाह होते हैं, तो बड़ा गजब काम करते हैं भाई साहब। सॉरी, तानाशाह शब्द नहीं यूज करेंगे, मतलब बढ़िया पोस्टें होती हैं इसके लिए, मस्त पोस्ट होती है ये, और अपने आप को एकदम सीना चौड़ा करके चलते हैं बीईओ वाले, ठीक है। जरा तैयारी कर लेना भाई साहब, PCS की अलग से पोस्ट आती है बीईओ की और आने वाली है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलो, और हाँ, अगर आपको बीईओ के ऊपर जो है थोड़ा सा वो करना है, शासन करना है, तो उसके लिए PCS का Exam निकालिए, सीधे बीएसए बनिए, आपके अंडर में कई सारे बीओ जो है आ जाएंगे, ठीक है, पूरे डिस्ट्रिक्ट के बीओ आपके अंडर में काम करेंगे, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, PCS की तैयारी कर लीजिएगा अच्छे तरीके से। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। इसकी भी जिला पंचायत राज अधिकारी की भी जो क्वालिफिकेशन है वो स्नातक है, यानी कि न्यूनतम ग्रेजुएशन है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट है कार्य अधिकारी, इसका जो ग्रेड पे है वो भी क्या है, चौवन सौ है, इसका भी ग्रेड पे है, और इसकी भी जो क्वालिफिकेशन है वो क्या है, स्नातक है, यानी कि न्यूनतम जो है आपने ग्रेजुएशन अगर करा किया हुआ है तो आप जो है इस पोस्ट के लिए भी क्या है, एलिजिबल हैं। यह पोस्ट भी आपके लिए क्या है, बहुत ही बेहतर है, ठीक है। जिला प्रोबेशन अधिकारी, ठीक है, डीपीओ बोलते हैं शायद इसको, और इसमें भारत द्वारा, भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय से मनोविज्ञान यानी कि अगर आपके पास साइकोलॉजी है, या समाजशास्त्र यानी कि सोशोलॉजी, या सामाजिक कार्य यानी कि सोशल वर्क में स्नातकोत्तर उपाधि, यानी कि मनोविज्ञान यानी कि अगर आपके पास साइकोलॉजी रही है पीजी में, या पीजी में आपने समाजशास्त्र से पीजी किया है यानी कि सोशोलॉजी से किया है, या सोशल वर्क से अगर आपने पीजी की उपाधि हासिल की है, या सरकार द्वारा उसके समकक्ष मान्यता प्राप्त कोई अर्हता, सामाजिक कार्य की कोई किसी मान्यता प्राप्त संस्थान से सामाजिक कार्य की किसी शाखा में स्नातकोत्तर डिप्लोमा अगर, डिप्लोमा अगर आपने किया है, तो जिला प्रोविजन अधिकारी के लिए महिला एवं बाल विकास के अंतर्गत जो है आप इस पोस्ट के एलिजिबल हैं। अच्छी पोस्ट मानी जाती है, डीपीओ के साथ इसको पोस्ट बोलते हैं, ठीक है। और यानी कि अगर आपने पीजी इकोनॉमिक्स में, सोशल वर्क में या सोशोलॉजी में किया है, that means you are eligible for this post. Post name क्या है, जिला प्रोबेशन अधिकारी। सहायक आयुक्त उद्योग सूक्ष्म एवं मध्यम विभाग के अंतर्गत इसकी क्वालिफिकेशन क्या है, स्नातक है, और व्यवसाय प्रशासन में स्नातकोत्तर उपाधि या दो प्रसा, या दो या दूसरा प्रादेशिक सेना में न्यूनतम दो वर्ष की अवधि की सेवा की हो, या फिर जो है एनसीसी का बी प्रमाण पत्र प्राप्त किया हो। अब ये सब जो लिखा है ना, ये दो वर्ष की सेवा ये सेना में, ये अधिमानी अर्हताएं होती है, मतलब कि अगर आपने, अगर आपके पास स्नातक के अलावा अगर ये चीज है तो आप लोग बढ़िया इसमें मार्क्स आपको मिल जाएगा। अभी भी आप लोग अगर कम उम्र में हैं तो एनसीसी ले लीजिए, बड़ा फायदा आपको मिलेगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा, मटर गश्ती मत करिएगा। नेक्स्ट है सहायक आयुक्त एवं सहायक निबंधक सहकारिता, इसके लिए भी भैया न्यूनतम स्नातक जो है आपकी न्यूनतम स्नातक है और चौवन सौ ग्रेड पे इसका भी है। सहायक निदेशक उद्योग, ठीक है, इसके लिए भी क्या है, इसके लिए अलग से क्वालिफिकेशन है, इसके लिए क्या है, कि किसी विश्वविद्यालय या किसी मान्यता प्राप्त संस्था से कला यानी कि आर्ट, विज्ञान यानी कि साइंस, वाणिज्य यानी कि कॉमर्स या प्रौद्योगिकी में यानी कि टेक्नोलॉजी में स्नातकोत्तर उपाधि या वस्त्रोद्योग में मान्यता प्राप्त संस्था से स्नातकोत्तर उपाधि या वस्त्रोद्योग में कम से कम स्नातक उपाधि होनी आपकी चाहिए। ये स्पेसिफिक क्वालिफिकेशन है कि कला यानी कि आर्ट, विज्ञान यानी कि साइंस या वाणिज्य या प्रौद्योगिकी में स्नातकोत्तर यानी कि पीजी डिग्री होना चाहिए। या फिर इसके अलावा ये भी, या फिर इसके अलावा इसमें आप तीनों में चारों में पीजी हो या फिर वस्त्रोद्योग में मान्यता प्राप्त संस्था से स्नातकोत्तर उपाधि या वस्त्रोद्योग में कम से कम स्नातक उपाधि होनी चाहिए आपकी, ठीक है, तब आप इस पोस्ट के लिए एलिजिबल होगे। और इसका भी ग्रेड पे आपका कितना है, चौवन सौ का है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। सहायक निदेशक उद्योग, इसमें क्या है, इसमें किसी विश्वविद्यालय से या किसी मान्यता प्राप्त संस्था से कला में यानी कि आर्ट में, फिर विज्ञान या वाणिज्य या प्रौद्योगिकी में स्नातकोत्तर उपाधि यानी कि पीजी होना चाहिए या वस्त्रोद्योग में मान्यता प्राप्त संस्था से स्नातकोत्तर उपाधि आपकी होनी चाहिए सहायक निदेशक उद्योग का, ठीक है। इसमें भी चौवन सौ ग्रेड पे है आपका, ठीक है। और ये पेमेंट लिखा होता है पंद्रह हजार छह सौ से उनतालीस हजार एक सौ, ठीक है। चलो आगे बढ़ो। उप सचिव आवास एवं शहरी नियोजन, बढ़िया पोस्टें होती हैं, ठीक है, आरामदायक पोस्ट होती है। स्नातक इसकी क्वालिफिकेशन होती है, यानी कि मिनिमम क्वालिफिकेशन इसकी ग्रेजुएशन होती है, क्या, उप सचिव आवास एवं शहरी नियोजन का। दूसरा जिला पूर्ति अधिकारी, यह भी अच्छी पोस्ट होती है और इसके लिए बेसिकली क्या चाहिए, भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय से स्नातक उपाधि और देवनागरी लिपि में हिंदी का ज्ञान भैया होना चाहिए। और इसका गेट पे बेसिकली कितना है, अड़तालीस सौ है प्लस, ठीक है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, जिला पूर्ति अधिकारी। फिर है आपका जिला खाद्य विपणन अधिकारी एवं खाद्य एवं रसद विभाग, इसके लिए भी न्यूनतम कितना है आपकी ग्रेजुएशन की क्वालिफिकेशन आपकी है यहां पर, ठीक है। नेक्स्ट है जिला पिछड़ा वर्ग कल्याण अधिकारी, अक्सर इसमें लोग कट ऑफ में आ जाते हैं, कम कट ऑफ जाती है। जिला पिछड़ा वर्ग कल्याण अधिकारी, ठीक है, इसके लिए स्नातक होना चाहिए और देवनागरी लिपि में आपको लिखित ज्ञान होना चाहिए हिंदी का, और बाकी ये अधिमानी अर्हताएं हैं, ठीक है। इसका वेतनमान जो मैट्रिक्स लेवल है कितना है, एट है। इसके अलावा जिला बचत अधिकारी, राष्ट्रीय बचत वेतनमान, इसका क्या है, इसका लेवल एट है भैया, और न्यूनतम इसका स्नातक है डिग्री। इसके अलावा सहायक नियंत्रक विधिक माप विज्ञान, ठीक है, इसमें क्या है, इसमें एक विषय के रूप में भौतिकी या यात्रा का अभियंत्रण सहित विज्ञान में स्नातक उपाधि और देवनागरी लिपि में भैया हिंदी में कार्य करने का आपके पास अनुभव होना चाहिए, तो आप जो है सहायक नियंत्रक विधिक माप विज्ञान के लिए क्या है, एलिजिबल हैं, ठीक है। इसके अलावा जिला दिव्यांग सशक्तिकरण अधिकारी, अगर इसकी बात करते हैं तो इसके लिए भी न्यूनतम जो है बेसिकली आपके पास स्नातक होना चाहिए और भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय या सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त किसी संस्था से समाजशास्त्र यानी कि सोशियोलॉजी, सामाजिक कार्य यानी कि सोशल वर्क या मानव विज्ञान या मनोविज्ञान यानी कि साइकोलॉजी और सहबद्ध क्षेत्र में स्नातकोत्तर उपाधि जो है आपके पास होनी चाहिए। और इसके अलावा बेसिकली भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी विश्वविद्यालय या सरकार द्वारा किसी संस्था से विभिन्न प्रकार के निःशक्तता पुनर्वासन के क्षेत्र में विशेषज्ञ उपाधि डिप्लोमा भी आपके पास होना चाहिए, तब जाकर के आप इस पोस्ट के लिए क्या रहेंगे, एलिजिबल रहेंगे। ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलो बाकी दो पोस्ट आपकी और बची हुई हैं। एक बची है आपकी कौन, कौन सी, सहायक जिला रोजगार सहायता अधिकारी, स्नातक डिग्री इसमें होती है, ठीक है। और जो आबकारी निरीक्षक है आपकी लास्ट पोस्ट, आबकारी निरीक्षक के लिए बेसिकली आपको चाहिए स्नातक और शारीरिक मापदंड, जो कि अभी हमने लास्ट में आपको बताया था कि क्या-क्या आपको जो है मिलता है इसमें शारीरिक मापदंड में, जिला आपका मतलब आबकारी निरीक्षक के लिए क्या कुछ जो है शारीरिक मापदंड आपके लिए होना चाहिए, ठीक है। तो ये बेसिकली क्या है आपके लिए कुछ पोस्टें थी। ये पोस्टें जो हमने अभी आपको बताई हैं ये 2018 वाले में आई थी, और इसी प्रकार से जब आप PCS 2024 का मेंस का फॉर्म फिल करोगे तो वहां पर भी आपको अलग-अलग पोस्ट प्रेफरेंस फिल करना होगा, और वहां पर बेसिकली क्या होगा, ये सब चीजें आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। ध्यान रखिएगा। बाकी मुझे पता है कि आपकी जो मनचाही पोस्ट है कौन सी है, मनचाही जो पोस्ट आपकी वो है SDM की, मैं जानता हूं। और SDM के लिए आप लोग जी तोड़ मेहनत करते होंगे। बहुत सारे लोग जो डीवाईएसपी बन जाते हैं, जो अन्य पोस्टों पर आ जाते हैं, वो सभी लोग क्या करते हैं, SDM की तैयारी बाद में करते हैं ताकि उनकी कट ऑफ जो है बढ़िया से हो जाए। अच्छा, इसमें एक पोस्ट और होती है भैया, जिन लोगों ने बीएड कर रखा है, ठीक है, बीएड, ठीक है, जिन्होंने बैचलर ऑफ एजुकेशन कर रखा है, ठीक है, उनके लिए भी क्या होता है बेसिकली, उनके लिए एक पोस्ट होती है डाइट प्रवक्ता की। किसकी? डाइट प्रवक्ता, डाइट प्रवक्ता, डाइट प्रवक्ता, डाइट प्रवक्ता के लिए भैया बीएड मांगता है। क्या मांगता है? बीएड मांगता है और शायद पीजी मांगता है, शायद दोनों मांगता है आई थिंक, ठीक है। डाइट प्रवक्ता की पोस्ट बहुत अच्छी मानी जाती है और कट ऑफ डाइट प्रवक्ता की कम होती है, बड़ी अच्छी सैलरी होती है। 2018 में तो ये ये पोस्ट नहीं थी, लेकिन अगर आपने बीएड कर रखा है और या फिर अगर आप PCS तैयारी करते हैं तो ध्यान रखिएगा, बीएड अगर आप कर लेंगे और उस साल अगर आपके पास डिग्री अगर आपके पास जो है बीएड की है, तो अगर आपने मेंस ठीक ठाक लेवल का लिख दिया है तो ध्यान रखिएगा कि आपके सिलेक्शन के चांस बढ़ जाएंगे PCS में। तो जो अभ्यर्थी बीएड जिनका है, ध्यान रखिएगा कि उस साल ये देखे रहिएगा कि क्या डाइट प्रवक्ता की वैकेंसी है। अगर उस वर्ष डाइट प्रवक्ता की वैकेंसी रहती है तो ध्यान रखिएगा आप उसको स्टार्टिंग में ही फिल कर दीजिएगा ताकि आप कट ऑफ में तुरंत आ जाएं। और बड़ी अच्छी पोस्ट मानी जाती है भाई साहब डाइट प्रवक्ता की। आप डीआईएस बनते हो, फिर बाद में प्रमोशन होकर के आपका जो है बीएससी बना दिया जाता है, और उसके बाद फिर अलग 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 पोस्टों में आप जो है अलग अलग जो है शिक्षा विभाग में आप सचिव वगैरह और जो है अध्यक्ष वगैरह बन के जाते हो, ठीक है। बड़े बड़े पदों पर अधीक्षक, चाहे आपको बाद में हो सकता है जो अभी आपका अधीनस्थ सेवा चयन आयोग उसका अध्यक्ष बना दिया जाए, हो सकता है जो अभी उच्चतर शिक्षा आयोग का अध्यक्ष बना दिया जाए। ऐसे बड़े बड़े पदों पर आपको जो है जो है वहां पर आपको प्रमोशन देकर के आपको नियुक्त किया जाता है। तो बड़ी अच्छी पोस्ट होती है डाइट प्रवक्ता की। आप लोग बीएड वाले अभ्यर्थी जरा ध्यान दीजिएगा। बाकी आप लोग सभी लोग जिनकी हाइट आज हमने बताई है, अगर उनकी हाइट थोड़ा बहुत कम है, थोड़ा सा दूध शूध पियो, खाना पीना खाओ और हाइट कूदो फांदो और अपनी हाइट को थोड़ा सा लंबा कर लो और हाइट अपनी नाप लेना आजकल में जाकर के, ठीक है।
हाइट और चेस्ट साइज जो भी है अपना एक बार जरा नाप आपके देखो कि बेसिकली आप फिट आ रहे हैं इस पैमाने पर नहीं आ रहे हैं। बाकी तो आपका लक्ष्य SDM का होगा और मुझे आपसे चाहिए SDM की पोस्ट। एनी हाउ, एनी हाउ मतलब एनी हाउ देखना आपको है कि आप कैसे मेहनत करते हैं। मेरा फुल सपोर्ट होगा। आपको कोई जानकारी चाहिए उसके लिए आप सीधे तौर पर मेरे से बात कर सकते हैं, टेलीग्राम कर सकते हैं, Whatsapp कर सकते हैं, या फिर आप लोग जो है जो गूगल फॉर्म का लिंक जो दिया गया है उसको आप फिल करिएगा, वहां पर आपको मैं कॉल करूंगा और आपसे बात हो जाएगी। या फिर अगर आपको बात करनी होगी मुझसे तो जो कॉन्टैक्ट नंबर जो हमने आपको अभी बताए थे उस नंबर पर आप बोल सकते हैं कि हृदय सर से बात करनी है, आपको मेरा नंबर दे दिया जाएगा और सीधे तौर पर आप मुझसे जुड़ करके अपनी किसी भी समस्या का समाधान कर सकते हैं, ठीक है। और SDM तो SDM है भैया, बड़ा अच्छा सा बंगला मिलेगा, माली मिलेगा, सिक्योरिटी गार्ड्स मिलेंगे आपको, ठीक है, सब कुछ मिलेगा आपको, अर्दली मिलेगा, बहुत प्रकार की सुविधाएं होती हैं। फोन कॉल से फोन कॉल की सुविधा फ्री रहेगी आपकी, लाइटिंग बिजली वगैरह किराया सब कुछ माफ रहेगा, बहुत अच्छी सुविधाएं मिलती हैं SDM में, तो आप लोग उसके लिए मेहनत करिए। मेरी शुभकामनाएं हैं कि आप सभी लोग जो है आगे आइए और Decode Exam ने जो PCS का बैच लॉन्च किया है उसमें आप लोग पार्टिसिपेट करिए। हम लोग प्री Mains Interview सबकी तैयारी कराएंगे, साथ में कराएंगे। और आपको अधिकारी बनने का अगर सपना है तो मुझे सपना है आपको अधिकारी बनाने का। यह जुनून अगर हमारा है तो यह जुनून आपका भी होना चाहिए। आपके उज्जवल भविष्य के लिए आपको आने वाले समय में इस यूपी का SDM, यूपी का डीवाईएसपी, यूपी का बीएसए या यूपी का कारागार अधीक्षक या अन्य जो पोस्टें होती हैं उसको बनने के लिए आपको मेरी तरफ से बहुत सारी शुभकामनाएं हैं। Decode Exam की तरफ से, डिकोड परिवार की तरफ से आप सभी को लोग को बहुत सारी शुभकामनाएं हैं। कहीं कोई दिक्कत होती है तो कमेंट करिएगा और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिएगा। मिलेंगे हम लोग एक नए वीडियो के साथ, तब तक आप लोग पढ़ते रहिए, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए। All the best, thank you, thank you so much, bye bye, take care.